जी स्टूडेंट्स, अगर आप देखो ज़मीन को दरमियान में से कट करो तो ये जो दरमियान वाला जो हिस्सा आपको लाइंस लगी हुई नज़र आ रही है ना, ये कहलाती है इक्वेटर, ठीक है। If we cut the earth along equator into two equal half, ठीक है, यानी ज़मीन को हाफ अगर करें तो जो है वो इक्वेटर पे the distance from one end to another is about twelve seven fifty kilometres. तो ये क्या कहलाएगा? डायामीटर, ठीक है। This is the diameter of the earth, सही है। अगर आप खुद गौर से देखो कि अर्थ को उन्होंने कहाँ से कट किया? ज़मीन दरमियान से, ठीक है। तो जो दरमियान से कट किया है ये हमारा क्या कहला दिया? Diameter of the earth, twelve seven five zero kilometre, सही। ये डायमीटर ऑफ the earth हो गया। सेकंड देखें, सेकंड पॉइंट है if we move over the equator and take equal round the distance is about forty thousand kilometre, this is called circumference of the earth. अब आप अगर देखो कि सर्कमफेरेंस ऑफ the earth, पूरे सर्कमफेरेंस कहते हैं राउंड ऑब्जेक्ट को, यानी पूरा सर्कल, ठीक है। अगर आप मैथ्स पढ़ो तो मैथ्स में जो पूरा सर्कल है ना वो आपका सर्कमफेरेंस कहलाता है। तो यहाँ पे अगर हम full circle of the earth देखें तो full circle of the earth क्या है? सर्कमफेरेंस का फोर्टी थाउजेंड किलोमीटर है, ठीक है, फोर्टी थाउजेंड किलोमीटर। तो अगर हम ज़मीन को हाफ करें तो उसको हाफ अगर देखें तो फोर्टी थाउजेंड यानी ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड उसका डायमीटर होना चाहिए था। लेकिन अगर आप डायमीटर को देखें ट्वेल्व सेवन फिफ्टी किलोमीटर इसका अगर डायमीटर है तो इसका मतलब जो है वो हमारी ज़मीन क्या है? राउंड नहीं है, ठीक है, यानी गोल नहीं है, किसी से ज-, किसी जगह पे ये बैठी हुई है, ठीक है। आ, अब आप देखें circumference of the earth, full earth का जो है वो पूरा, पूरी अर्थ को जो है सर्कल का वो हमने देखा है कि वो उसको पूरी अर्थ कितनी, ए, मीटर पे फैली हुई है, फोर्टी थाउजेंड किलोमीटर्स का सर्कमफेरेंस है। और डायमीटर यानी हाफ पोर्शन ऑफ।